किसी ने क्या खूब कहा है, मरने के बाद भी अगर ज़िंदा रहना है तो पेड़ पौधे लगाइए। जी नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मेरी इस व्हाट्सअप वीडियो में आपका स्वागत अभिनंदन है। ये पेड़ पौधे जो मेरे आसपास मेरी टेबल पर आप देख रहे हैं, आपकी आज ज़िंदगी बदल सकते हैं, लेकिन आपको अपने कर्मास को अच्छा करना है। कोई भी जादू की छड़ी नहीं होता। मैं कौन? मैं Dr.y Rakhi आप सभी का स्वागत अभिनंदन करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? ज़िंदगी कैसी चल रही है? मस्त बिंदास ना, खुश रहने की कोशिश कीजिए, ज़िंदगी अच्छी चलेगी। आज मैं आपको बताऊंगी पेड़ पौधों के बारे में। पेड़ पौधे जो आपके और हमारी ज़िंदगी का एक्चुअली हिस्सा होते हैं, पर हम इतने इतना अपना हिस्सा नहीं मानते जितने हमारे बड़े बुजुर्ग मानते थे। क्या बात हुआ करती थी, एक आंगन हुआ करता था, उसमें एक नीम का पेड़ हुआ करता था और सारे लोग खाट बिछाकर वहाँ पर नाश्ता करते थे, बैठ जाते थे, उस पर झूला झूलते थे। वाह क्या दिन थे भाई। मैं अपने आप को बहुत खुशकिस्मत समझती हूँ क्योंकि मैंने वो दिन देखे हैं। मैंने वनस्थली विद्यापीठ राजस्थान से अपनी स्टडी पूरी की है और मैंने वहाँ पर वो दिन देखे हैं। बहुत मज़ा आता था, तीज पर झूले लगते थे, क्या दिन थे वो। आज आपको बताऊंगी इंडोर पौधों के बारे में। वैसे आउटडोर पौधों की भी बात कर लेंगे, बस पौधों का होना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले बात करते हैं इस मनी प्लांट की। ये मनी प्लांट सुनकर लगता है ना, अरे वाओ मनी होगी। <laughs> जी हाँ, मनी प्लांट आपको मनी देता है, लेकिन इस पौधे को ज़रा ध्यान से देखिए। मनी प्लांट भी कई तरह का आता है, पीले पत्ते का, बड़े पत्ते का, छोटे पत्ते का, गोल्डन, वाइट। कौन सा मनी प्लांट घर में होना चाहिए? तो घर में ग्रीन मनी प्लांट होना चाहिए। और इस वक्त जो मेरी टेबल पे आप मनी प्लांट देख रहे हैं, यही मनी प्लांट होना चाहिए और घर में बहुत मनी प्लांट होने चाहिए। पहले ज़माने में मुझे याद है, बचपन में सुना करते थे कि मनी प्लांट कभी भी ऐसे नहीं लगता, जब किसी के घर से चोरी कर कर लाते हैं तब लगता है। आज मैं आपको बताऊंगी क्यों क्यों मनी प्लांट चोरी कर कर लगता है, लेकिन इसके लिए आपको ये वीडियो लास्ट तक देखनी होगी। इस बात का जवाब मैं आपको बिल्कुल आखिरी में दूंगी। वैसे मैं आपको बता दूं, मनी प्लांट हमेशा छोटे पत्ते का होना चाहिए तो पैसा घर में ज़्यादा आता है। मनी प्लांट घर के अंदर और बाहर भी होना चाहिए। मनी प्लांट हमेशा हरे रंग का होना चाहिए। मनी प्लांट की सेवा बहुत अच्छे से करनी चाहिए, लेकिन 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 मनी प्लांट के अंदर कुछ चीज़ें होनी चाहिए। जी हाँ, आपको मनी प्लांट के अंदर गोमती चक्र, कौड़ियाँ और उसमें भी विशेषकर काले कलर की जो काले रंग की कौड़ी होती है वो रखनी चाहिए। ये कौड़ियाँ अभिमंत्रित और पूजित होती हैं। मैं आपको अभी इस वीडियो में वो कौड़ी भी ज़रूर दिखाऊंगी। ये कौड़ियाँ आपकी ज़िंदगी बदल सकती हैं। इन कौड़ियों को रखने से आपकी लाइफ के अंदर बहुत बदलाव आएगा। अपने घर में, अपने बेडरूम में, अपनी किचन में भी आप इस मनी प्लांट को ज़रूर रखें, लेकिन इसमें कौड़ी ज़रूर रखें, इससे आपको लाभ होगा। प्लस इसमें कुछ सिक्के रखें, चांदी का एक सिक्का रखेंगे तो धन लाभ और भी होगा। इसकी सेवा करें हफ्ते में एक बार और खासकर शुक्रवार वाले दिन करें तो अच्छा है। जो इंडोर प्लांट्स आप रखते हैं उसमें पीने का पानी आप डालिए। नहीं नहीं, मैं माली नहीं हूँ ना मुझे इतनी ज़्यादा जो है पेड़ पौधों की जानकारी है, लेकिन ज्योतिष शास्त्र के हिसाब से पेड़ पौधे आपके मन और बुद्धि का कारक होते हैं। आपका मन खुश होता है इन्हें देखकर। जैसे कि मुझे ग्रीनरी देखकर भी बहुत अच्छा लग रहा है, जैसे बुध ग्रह अच्छा होता है, जैसे धन का आगमन होता है, तो ये पेड़ पौधे ज़रूर लगाएं घर में, अपने ऑफिस में और अपने बेडरूम में भी। अगर हस्बैंड का वर्क बहुत टाइम से बहुत अच्छा नहीं चल रहा है तो आप इन पेड़ पौधों को लगाइए। पेड़ पौधे आप बाज़ार से खरीद लीजिए और अभिमंत्रित कौड़ियाँ और गोमती चक्र हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। आपको जितनी अभिमंत्रित कौड़ियाँ और गोमती चक्र चाहिए जो आपके नाम या आपके बिजनेस के नाम से आपको अभिमंत्रित और एक्टिवेट करके दिया जाएगा, उसके लिए आप स्क्रीन पर दिए नंबरों पर हमें कॉल कर सकते हैं। ये है बैम्बू का पेड़। वैसे इसे इंडियन पेड़ कहा भी नहीं जाता, इसे चाइनीज़ पौधा भी कहा जाता है। लेकिन आ, हमारे ज्योतिष शास्त्रों के अंदर कई लोग जो है ना बांस के पौधे को घर में रखना बुरा मानते हैं, लेकिन यकीन मानिए ये आपको तरक्की बहुत ज़्यादा दिला सकता है। इस पौधे को मैं अपने भगवान के समक्ष रखती हूँ, भगवान के करीब रखती हूँ, ताकि ज़िंदगी में प्रोग्रेस और तरक्की आती रहे। हरियाली भगवान को भी पसंद होती है। भगवान आपके और हमारे घर के अंदर मंदिरों में कैद और बंद हो जाते हैं। भगवान को भी सूर्य स्नान, बारिश में और घर के बाहर धूप में स्नान कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब भी मौका मिले घर की सारी तस्वीर और मूर्ति को धोकर अपने घर की खिड़की पर या बालकनी में रखें, जिससे भगवान भी सूर्य स्नान और सूर्य देवता को प्रणाम कर लें। इस बैम्बू पौधे को आप अपने घर के मंदिर में ज़रूर रखें, इसे बच्चों की स्टडी टेबल पर ज़रूर रखें, लेकिन इसमें भी कौड़ियाँ और गोमती चक्र डालना बिल्कुल ना भूलें। इससे प्रोग्रेस और तरक्की आपको मिलेगी। घर के बाहर भी बहुत सारे पेड़ पौधे लगाने, लेकिन गलती से भी घर के बाहर लगाए हुए मनी प्लांट, तुलसी या पौधों में आपको कौड़ियाँ, सिक्के या गोमती चक्र नहीं रखने। इसमें जो सिक्के डलेंगे वो सिक्के भी हम आपको देंगे। अगर आप इस साइज़ के एक भी गमले के अंदर 11 कौड़ियाँ, 11 गोमती चक्र और 11 सिक्के डालें, धीरे धीरे दबा दें अंदर इस साइड में किनारों पर और उसमें पानी देते रहें तो धन का आगमन धीरे धीरे घर में आना शुरू हो जाएगा। पौधे का साइज़ इससे बड़ा भी हो, लेकिन घर के अंदर तो आप पौधा छोटा ही रखेंगे या ऑफिस टेबल में आप पौधा छोटा ही रखेंगे, तो वो गोमती चक्र और कौड़ियाँ आप हमसे मंगा कर इसके अंदर ज़रूर रखें तो ये आपको धन लाभ देगा। और इसके साथ ये भी ध्यान रखें कि वो कौड़ियाँ और गोमती चक्र अंदर चले जाएं ठीक है, लेकिन चोरी नहीं होने चाहिए। क्यों कहा जाता है कि मनी प्लांट चोरी कर कर लगाया जाता है? चलिए आज आपको एक उपाय बताती हूँ। अपने घर के आसपास देखिए, कोई ऐसा शख्स है जो बहुत अमीर है, जो अमीर होने के साथ क्रूर नहीं है, उसका स्वभाव और व्यवहार भी अच्छा है, तो उसके घर के बाहर जाकर उसके घर के गमले के अंदर से थोड़ी सी मिट्टी चोरी कर कर लाकर अपने घर के किसी भी पौधे में डाल दीजिए। वैसा सुख और समृद्धि आपके घर भी आनी शुरू हो जाएगी। लेकिन उसके साथ अपने रिलेशंस भी अच्छे कीजिएगा। और साथ साथ मनी प्लांट चोरी कर कर इसलिए कहा जाता है, लगाया जाता है, क्योंकि मनी का पौधा जो है हमेशा चोरी करके लगाते हैं, ऐसा पुराना ज़माने के लोग कहते थे। पर यह पौधा मैंने कहीं से चोरी नहीं किया है। आप अपनी कमाई, अपना हक खुद चाहते हैं, अपना पौधा खरीदें, पर घर में हरे रंग का मनी प्लांट छोटे पत्ते का ज़रूर लगाएं और उसमें कौड़ियाँ और गोमती चक्र भी ज़रूर रखें। चलिए आपको दिखाती हूँ क्या होती हैं कौड़ियाँ और गोमती चक्र। तो ये हैं कौड़ी, ये है कौड़ी, ये पीले रंग की कौड़ी है, ऐसी सफ़ेद काली कौड़ी भी आपको भेजी जाएगी। और ये है गोमती चक्र, इसे श्री विष्णु का चक्र भी कहा जाता है। ध्यान से देखिए, इसमें चक्र भी बना हुआ है। ये इतने काम की चीज़ है कि इसे स्वयं लक्ष्मी का रूप माना जाता है। इसे दीपावली पूजन में ज़रूर रखा जाता है। तो ये कौड़ी और ये गोमती चक्र आपको भेजे जाएंगे। ग्यारह, इक्कीस, बाईस जितने गमले आपके हों, एक गमले में आपको कम से कम ग्यारह डालने हैं।
वाइट कौड़ी भी भेजी जाएगी, पीली कौड़ी भी भेजी जाएगी और गोमती चक्र भी भेजा जाएगा। गोमती चक्र का केवल एक ही रंग होता है और ये साइज़ होता है जो आपको इस गमले के अंदर रखना है और ये गमले आपके घर के अंदर होने चाहिए। जो आप बैम्बू के पौधे में भी रखोगे और मनी प्लांट में भी रखोगे तो आपकी ज़िंदगी में धन का लाभ होना शुरू हो जाएगा। इसके साथ कुछ सिक्के भेजे जाएंगे, लेकिन वीडियो पर मैं वो सिक्के आपको नहीं दिखा सकती। जब मैं आपको भेजूंगी या आप मुझसे व्हाट्सएप पर उसकी जानकारी लेंगे तो मैं पर्सनली उन सिक्कों की फ़ोटो आपको भेज दूंगी जो आपके काम आ सकते हैं और आपकी ज़िंदगी को बदल सकते हैं। ज़िंदगी ना बहुत खूबसूरत है। हमारे बड़े बुजुर्ग भी ज़िंदगी को खूबसूरत बनाने के लिए बहुत मेहनत करते थे। हम लोगों को ज़िंदगी में बदलाव चाहिए, पर दो परेशानी है, ना तो हम पैसा खर्च करना चाहते हैं और ना ही हम कोई मेहनत करना चाहते हैं। तो चमत्कार कैसे होगा? कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है, समय लगाना पड़ता है, पैसा लगाना पड़ता है, तब ज़िंदगी में बदलाव आता है। लेकिन इन सब उपायों को विफल समझिए अगर आपका स्वभाव और नेचर अच्छा नहीं, और आपका स्वभाव और नेचर अच्छा है तो आने वाला समय अपने आप खूबसूरत बन जाता है। वैसे भी मैं ये वीडियोज़ उन लोगों के लिए बनाती हूँ जो ज़िंदगी में बहुत मेहनत कर रहे हैं लेकिन ग्रहों की वजह से पीछे हैं और उन्हें समझ नहीं आ रहा उन्हें सही दिशा कैसे मिले। तो आप ये सब उपाय कर कर देखिए, आपको सही दिशा मिलेगी। ये मेहनती लोगों के लिए वीडियो है जो सच में आगे बढ़ना चाहते हैं। आलसी लोग इन इन सारे उपायों को ना ही करें तो बेहतर होगा, क्योंकि आलसी लोग और डाउट करने वाले लोग, अच्छा ऐसा होगा, गारंटी दे सकते हैं, पक्का होगा, यकीन है, तो हम आपको कोई कूलर या फ्रिज नहीं बेच रहे जिसकी गारंटी दें। ज्योतिष और माँ का प्यार केवल विश्वास पर ही असर दिखाता है। नमस्कार। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। आपके लिए और अच्छी वीडियोस लाती रहूँगी, लेकिन व्हाट्सएप पर आप प्लीज़ अपना नंबर ज़रूर छोड़ दें ताकि हम आपको मैक्सिमम वीडियोस भेजें। Nine eight one zero seven zero double nine five eight पर आप सिर्फ हेलो लिखकर भेजिए अगर आपको मेरी वीडियोस चाहिए। लेकिन इस कार इस वीडियो के बाद अगर आपको मुझसे अपने बारे में कुछ भी पूछना है तो अपॉइंटमेंट लेकर बात कीजिए। इस वीडियो में नीचे भी अपॉइंटमेंट के लिए लिखा हुआ है। और मैं उनतीस और तीस तारीख को इस महीने की उज्जैन में रहने वाली हूँ। अगर आप उज्जैन के वासी हैं और ये वीडियो इस वक्त आप देख रहे हैं तो आप उज्जैन में मुझसे मुलाकात कर सकते हैं। जय माता दी।